Hello friend, welcome to Trick Point. आज मैं आप सबके सामने यूरोपीय कंपनियों का आगमन व स्थापना वर्ष से संबंधित ट्रिक लेकर उपस्थित हुआ हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे आग्रह करूँगा कि वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग यूरोपीय कंपनियों के आगमन का क्रम देख लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग स्थापना वर्ष कवर करेंगे। तो यूरोपीय कंपनियों का आगमन वर्ष याद करने के लिए ट्रिक है पुत्र अड़ा डैड फंसा। क्या ट्रिक है? पुत्र अड़ा डैड फंसा। तो पुत्र से हो गया पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, जो कि पहली यूरोपीय कंपनी थी जो भारत आई थी। दूसरा शब्द है आ, तो आ से हो गया अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। तीसरा शब्द है डा, तो डा से हो गया डच ईस्ट इंडिया कंपनी। फिर है डैड, तो डैड से हो गया डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी। अगला शब्द है फा, तो फा से हो गया फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। और लास्ट शब्द है सा, सा से हो गया स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी। तो इस तरह से छह यूरोपीय कंपनियां भारत आई। तो अब हम लोग एक एक करके उनके स्थापना वर्ष देख लेते हैं। पहला है पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी स्थापना सन चौदह सौ अंठानवे में हुई थी। तो पुर्तगाली में दो शब्द हैं, एक पुर्त और दूसरा गाली। तो पुर्त को याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं पुत्र, जो कि ट्रिक में था। तो जो पुत्र होता है, अगर वह किसी को गाली दे रहा हो तो उसके पिता क्या बोलते हैं? नहीं, गाली नहीं देनी चाहिए, है ना। पुत्र के पिता क्या बोलते हैं पुत्र को कि गाली नहीं देनी चाहिए। नहीं फॉर not, not में है दो शब्द, एक नौ और दूसरा आठ, अर्थात अंठानवे। तो पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन चौदह सौ अंठानवे में। क्लियर है। दूसरा है अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी स्थापना सन सोलह सौ में हुई थी। तो ज़्यादातर लोगों को यह पता होगा कि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी कब आई थी, सोलह सौ में। लेकिन जिनको नहीं पता है तो मैं उनको बता दूं कि जो अंग्रेज थे वह भारत से पूरा सोना उठा के ले गए थे और यहाँ पे एक भी सोना नहीं बचा था, मतलब जीरो सोना हो गया था। तो पूरा सोना उठा के ले गए थे अंग्रेज, तो सोना से हो गया सोलह और अंग्रेज से हो गया अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत कब आई थी दोस्तों? सोलह सौ में। क्लियर है। तीसरा है डच ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी स्थापना सोलह सौ दो ईस्वी में हुई थी। तो डच में है दो शब्द, बाकी आपको लिस्ट में ऐसा कोई भी शब्द नहीं मिलेगा जिसमें केवल दो शब्द हो। अंग्रेजी में तीन है, डेनिश में तीन है, है ना, डच बस में दो हैं। तो डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? दो में, अर्थात सोलह सौ दो में। क्लियर है।
चौथा है डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी स्थापना सन 1616 में हुई थी। तो डेनिश में एक शब्द छुपा हुआ है निस, याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं निशा। निशा अर्थात रात। तो जो रात होती है वह केवल और केवल सोने के लिए होती है, है ना। ज़्यादातर लोग रात में सोते हैं, यानी जो रात होती है वह सोने के लिए होती है। तो सोने का मतलब एक गोल्ड होता है, दूसरा स्लीप होता है, यानी दो प्रकार का सोना होता है। तो दो सोना अर्थात सोलह और सोलह। तो डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1616 में। क्लियर है। पांचवा है फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी स्थापना सन 1664 में हुई थी। तो फ्रांसीसी में ऐसा लग रहा है कि जैसे शब्द लिखा हुआ है फांस, कोई एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को फांस गया हो, यानी दूसरे व्यक्ति को कहीं पे फंसा के भाग गया हो। तो जो व्यक्ति फंसा हुआ होता है वह क्या बोलता है कि खूसट मुझे फंसा के भाग गया, है ना। वह बोलता है कि खूसट मुझे फंसा के भाग गया। तो खूसट से हो गया चौंसठ अर्थात सोलह सौ चौंसठ, और फंसाने से हो गया फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? सन 1664 में। क्लियर है। लास्ट है स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी, जिसकी स्थापना सन 1731 में हुई थी। पूरी लिस्ट में ध्यान देने योग्य बातें क्या है कि जो पहला है पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, उसकी स्थापना सन चौदह में हुई थी, यानी 1400 में, और जो लास्ट है स्वीडिश, उसकी 1700 में हुई थी, बाकी सब 1600 में हुई थी। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। बाकी आपको अंठानवे याद आ जाएगा, इकतीस याद आ जाएगा। तो हम लोग स्वीडिश देख लेते हैं। तो स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी में एक शब्द छुपा हुआ है स्वीडिश, जिसको याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं स्वीट डिश। अगर घर में स्वीट डिश बना हो तो सभी व्यक्ति उसको बड़े प्यार से खाते हैं, है ना। और मान लीजिए उस स्वीट डिश में एक कंकड़ मिला हो और उस कंकड़ के कारण आपका एक दांत टूट जाए स्वीट डिश खाते हुए, तो क्या होगा? आप ही बताओ, अगर कंकड़ मिला हो और स्वीट डिश खाते हुए आपका एक दांत टूट जाए तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक दांत टूट जाएगा तो आपके इकतीस दांत हो जाएंगे, है ना। बत्तीस दांत में से इकतीस दांत हो जाएंगे, बस, बाकी कुछ नहीं होगा। तो स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? सन 1731 में, क्योंकि एक दांत टूट जाएगा। तो इस तरह से अपना टॉपिक कंप्लीट हुआ। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।